दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं एक भिन्न को दूसरी भिन्न से कैसे भाग करते हैं, यानी कि वन fraction को दूसरे fraction से कैसे डिवाइड करेंगे। fraction प्रॉपर हो सकता है, इम्प्रॉपर हो सकता है या mixed fraction हो सकता है, लेकिन जो इनके डिवीज़न का मेथड है जो मैं बताने जा रहा हूँ ये सेम रहेगा। शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, टू बाई थ्री को हमें वन बाई सिक्स से डिवाइड करना है, तो देखते हैं कैसे करते हैं। इसके लिए आपको दो चीज़ें याद रखनी है। पहले वाला fraction ऐसे ही लिख लेंगे जैसा लिखा हुआ है, और डिवीज़न की जगह हम जो डिवीज़न का निशान है इसको मल्टीप्लाई से चेंज कर देंगे। क्या करेंगे, डिवीज़न को मल्टीप्लाई से चेंज कर देंगे, और जो दूसरा fraction है इसका रेसिप्रोकल लिखेंगे, या जो नीचे का नंबर है इसको ऊपर और ऊपर वाले नंबर को नीचे लिखेंगे, तो इसका रेसिप्रोकल या व्युत्क्रम सिक्स बाई वन हो जाएगा। बस आपको ये दो चीज़ें याद रखनी है, डिवीज़न को मल्टीप्लाई से चेंज कर देना है और जो दूसरा fraction होगा उसको उल्टा लिख देना है या उसका रेसिप्रोकल या व्युत्क्रम लिख देना है। अब इसको सिंपल कर लेते हैं, थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा, तो टू इंटू टू फोर हो जाएगा, फोर बाई वन तो फोर ही रहेगा, तो इसका आंसर फोर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, फाइव को फाइव से फाइव को वन बाई फाइव से डिवाइड कर रहे हैं। अब इसमें क्या है, पहला fraction नहीं है तो पहले वाला नंबर ऐसे ही लिख देते हैं। डिवीज़न को हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई से चेंज करते हैं, और जो दूसरा fraction होता है उसका हम रेसिप्रोकल लिख लेते हैं या उसका व्युत्क्रम लिख दे लिख लेते हैं, या सिंपल भाषा में कहें उसका उल्टा लिख लेते हैं, नीचे का ऊपर और ऊपर का नंबर नीचे कर देते हैं, तो ये फाइव बाई वन हो जाएगा। तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर टू का आंसर ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। इसमें क्या है, पहला तो fraction है लेकिन दूसरा fraction नहीं है। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसको ध्यान रखना है आपको। पहला fraction तो हम सेम लिख लेंगे टू बाई नाइन, लेकिन अभी डिवीज़न को हम मल्टीप्लाई से चेंज नहीं करेंगे। अभी हम दूसरे नंबर को हम fraction बनाएंगे। कैसे fraction बनाएंगे, अभी डिवीज़न का हम डिवीज़न रखेंगे लेकिन दूसरा नंबर हमारा fraction नहीं है, उसको हम क्या करेंगे, उसका हम fraction बनाएंगे। वन से डिवाइड करेंगे उसको, क्योंकि थ्री को वन से डिवाइड करेंगे तो थ्री का थ्री रहेगा, ये चेंज नहीं होगा। इसलिए जब दूसरा नंबर fraction नहीं होता है तो उसके नीचे वन लिख के उसको fraction बना लेते हैं। अब फिर सेम मेथड से हम सॉल्व करेंगे। पहला नंबर हम ऐसे ही लिख लेंगे टू बाई नाइन, और जो डिवीज़न है इसकी जगह मल्टीप्लाई लगाएंगे, और थ्री बाई वन को क्या लिखेंगे, ये अब fraction बन गया हमारा थ्री बाई वन। अब इसका उल्टा हो जाएगा तो वन बाई थ्री हो जाएगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, टू इंटू वन टू हो जाएगा ऊपर, और नीचे nine three nine into three twenty seven, twenty seven हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, टू अपॉन ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर है। अब देखिए पहला mixed fraction है, तो इसके कैसे सॉल्व करेंगे। जो mixed fraction है इसको पहले सिंपल करेंगे, तो इसको सिंपल कैसे करेंगे, तो टेन इंटू टू जा कितना हो जाएगा ट्वेंटी और प्लस फोर, तो ट्वेंटी प्लस फोर अपॉन कितना हो जाएगा टेन, डिवाइडेड बाई अभी ऐसे ही रखेंगे, ठीक है, डिवीजन का निशान अभी ऐसे ही रहने देंगे, ये फोर बाई फाइव हो जाएगा, ठीक है। तो ट्वेंटी प्लस फोर कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर अपॉन टेन, ये ट्वेंटी फोर अपॉन टेन और divided by four by five, ठीक है। अब दोनों हमारे क्या हो गए, सिंपल fraction है। अब क्या करेंगे हम, अब इसको सिंपल करेंगे। तो हम कैसे सिंपल करते हैं, वही सेम मेथड है, ट्वेंटी फोर अपॉन टेन ऐसे ही लिख लेंगे, डिवीजन को मल्टीप्लाई से चेंज कर देंगे और जो दूसरा fraction है उसको उल्टा कर देंगे या उसका रेसिप्रोकल लिख लेंगे। तो इसका रेसिप्रोकल फाइव बाई फोर हो जाएगा। तो फाइव टू जा टेन हो गया और फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर हो गया और टू थ्री जा सिक्स हो गया। तो इसका कितना आंसर आ जाएगा, थ्री आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये सॉल्व हो गया, इसका आंसर थ्री आ गया। तो यहाँ थ्री लिख देते हैं, इसका आंसर थ्री हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव है। अब ये मल्टीपल टाइप के डिवीजन हो गया, इसमें पहला fraction है, फिर डिवीजन है, फिर दूसरा fraction है, फिर डिवीजन है, फिर तीसरा fraction है। तो इस क्वेश्चन में क्या करेंगे, पहला नंबर ऐसे ही लिखेंगे, डिवीजन की जगह डिवीजन को हम मल्टीप्लाई से चेंज कर देंगे और जो दूसरा fraction है उसको अपोजिट कर देंगे, रेसिप्रोकल कर देंगे, ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर लिख लेंगे। तो फाइव ऊपर चला जाएगा, फोर नीचे आ जाएगा। और फिर डिवीजन को हम मल्टीप्लाई से चेंज कर देंगे और जो दूसरा fraction है उसका भी हम रेसिप्रोकल लिख लेंगे या उसका उल्टा कर देंगे या उसको व्युत्क्रम भी हम कहते हैं, व्युत्क्रम कर देंगे, यानी कि नीचे का नंबर ऊपर टू ऊपर चला जाएगा और थ्री नीचे आ जाएगा। तो इस तरीके से अब इसको सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। फाइव टू जा टेन हो गया, टू से टू, फोर से फोर, तो इसका आंसर क्या हो गया, वन बाई थ्री इसका आंसर हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से हम एक fraction को दूसरे fraction से डिवाइड कर लेते हैं।